दोस्तो आप सभी का स्वागत करता हुए पर फिर से आपके और हमारे यूटूब चैनल प्राचीन परंपरापर दोस्तो स्वपन सास्त्र एबं स्वपन विज्ञान से जुड़े एक नई रहस्य के वारे में आज एक वार फिर से हम लोग बात करेंगे दोस्तो दोस्तो आज की वीडियो में हम लोग जानेंगे कि यदि आप अपने स्वपने में किसी मृत व्यक्ती को खाना खिलाते हुए खुद को देखते हैं तो इसका क्या मतलब हो सकता है कि आने वाले निकट जीवन में आप पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा किस ओर संकेत करता है दोस्तो स्वपने में किसी मृत व्यक्ती को खाना खिलाना तो आएज जानते हैं दोस्तो सुपने सास्त्र एवं सुपने विज्ञान के अनुसार यदि आप अपने सुपने में किसी मृत विक्ती को खाना खिलाते हैं तो यह एक बहुत ही सुब और सकरात्मक सुपने माना गया है सुपने सास्त्र एवं सुपने विज्ञान के अनुसार यह सुपने दोस्तो दरसाता है कि जो भी आप आपके कर्म जो भी आप कर रहे हैं उसमें सकरात्मक कर्म में आपकी ब्रद्धी होने वाली है एवं दोस्तो निकट जीवन में आप कोई धार्मित कार या फिर कहा जाए तो कोई सुब कार कर सकते हैं जिससे जनहित होगा तो दोस्तो यदि आपने कुछ इस तरह का सुपन देखा है तो निकट जीवन में आपके साथ सुप घटनाएं घट सकती हैं तो दोस्तो उमेद करता हूँ मेरे दोरा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी पसंद आई तो हमारे चैनल प्राचीन परंपरा को सबस्क्राइब लाइक से जरूर करें धन्यवाद